सेतिस साल के उम्र में टीवी एक्टर कुशल पंजाबी का निथन हो गया आज कुशल पंजाबी हमारे बीच नहीं है वो खुद तो इस दुनिया से चले गए लेकिन अपने पीछे कई तरह के सवाल छोड़ कर गए है जितने भी करीबी कुशल पंजाबी के हैं उन सबने अपने बयान में एक ही बात कही है सबने एक ही बयान देते हुए कहा है कि कुशल जैसा सकरात्मक और खुश मिजाजी इंसान अपनी जान भला कैसे ले सकता है हर कोई है यह सोचकर कि कुशल अपनी नीची जिन्दगी में इतना तनाव छेल रहे थे और तनाव का स्तर कुछ इसकदर बढ़ गया कि उन्होंने इस जिन्दगी को जीने से ज्यादा इसे खत्म कर देना सही समझा अपनी जिन्दगी को खत्म कर देने से दो दिन पहले तक जो कुशल पाठी कर रहे थे उनका अंतिम संस्कार हो चुका है उनकी मा से लेकर पिता तक, बेहन तक और उनके तमाम दोस्त ये सोच सोच कर अंदर ही अंदर परिशान होते जा रही है कि कुशल ने आखिर इतना बड़ा कदम उठाया, तो उठाया क्यों? अगर वो इतना परिशान थे, तो क्यों नहीं? अपने मन की बातें, अपने दोस्तों संग साजा की? सीरियल इश्क में मर जावा में कुशल के साथ स्क्रीन शेयर कर चुके अक्टर विने रहना का परिश से वापस लौट चुकी है, मुंबई कुशल पंजाबी की यूरोपियन पत्नी शिंगाई चली गई थी, तीन साल के बेटे कियान को लेकर कुछ महीने पहले और अब पती के निधन के बाद वो वापस लौट चुकी है इन तमाम लोगों ने कुशल पंजाबी की पत्नी को लेकर, कुशल पंजाबी के बेटे को लेकर क्या कुछ कहा है और कुशल पंजाबी का वो आखिरी पोस्ट जिसमें उन्होंने अपने बेटे कियान के साथ अपनी खुबसूरत तस्वीर को साजा किया है उस तस्वीर पर एक ता कपूर क्या कहती हैं करनबीर बोहरा क्या कहती हैं यह तमाम जानकारिया आपको देंगे अपनी रिपोर्ट के जरीए देखिए जरा 37 साल के टीवी एक्टर कुशल पंजाबी अब हमारे बीच नहीं है जिन हालातों में कुशल पंजाबी का निधन हुआ जिस तरह से उन्होंने अपनी जिन्दगी का अंत कर दिया फिलाल हर कोई ये सोच रहा है कि आखिर एक मुस्कुराता हुआ चहरा अपनी मुस्कुआन के पीछे इतना दर्द कैसे छिपा कर रख सकता है निधन के तुरंट बाद कुशल पंजाबी की पत्नी और उनके बेटे पर कई तरह के खुलासे हुए कुशल पंजाबी की यूरोपियन पत्नी पुलिस के कहने पर भारत आ गई है ये दावा किया जा रहा है विदेशी पत्नी के साथ पुलिस की पूछताच जारी है पूरे रिती रिवास के साथ बीते कल कुशल पंजाबी का अंतिम संसकार किया जा चुका है परिवार का रोरो कर बुरा हाल है मा को अब तक यकीन नहीं हो रहा है इस बात पर कि उसका लाल अब इस दुनिया में नहीं है और जवान बेटा अपनी जिन्दगी को खत्म कर चुका है ये बात उनके पिता को अंदर ही अंदर खाई जा रही है टेली ताउन के कई कलकार हैं जो कुशल पंजाबी के निधन की खबर से अब तक सदमे में है और इन ही सब के बीच में इश्क में मरजावा सीरियल में कुशल के साथ काम कर चुके अक्टर विनीत रैना का बड़ा स्टेट्मेंट सामने आ गया है विनीत ने जहां एक तरफ कुशल पंजाबी के देहांट पर अपना शोक व्यक्त किया वहीं इंटर्वियू में कहा इस दुख पर एक खबर का मुझे आज ही पता चला अरजुन बिजलानी ने मुझे सुबह फोन करके बताया इस बारे में मैंने कुशल के साथ सीरियल इश्क में मरजावा में काम किया है सेक पर हम दोनों की अच्छी दोस्ती हुई हम एक साथ खाना खाते थे उसके बाइकिंग, फिटनेस, भरे किस्से उसने मुझे बताए वो हमेशा खुश रहता था, बहुत ही बुद्धिमान था जब अरजुन बिजलानी ने मुझे फोन करके बताया मैं दो मिनक के लिए शान्त हो गया क्योंकि मुझे समझ नहीं आ रहा था कि ऐसा कुछ हुआ है, कैसा हुआ और क्यों हुआ वो डिप्रेशन में था या नहीं, मुझे नहीं पता क्योंकि हमें कभी ऐसा लगा ही नहीं वो टीवी शो अभी ज्यादा नहीं कर रहा था लेकिन बाकी चीजों में बिजी था नेट्फलिक्स और अमेजन प्रोजेक्ट्स थे जिन पर वो काम कर रहा था और हमीशा खुशमिजास रहता था हर किसी से अपने बेटे के बारे में बात करता अपने बेटे कियान की मस्तियों के बारे में हम सब को बताता मुझे अभी भी यकीन नहीं हो रहा कि उसने ऐसा कुछ किया है भगवान को पता मुझे नहीं लगता उसकी किसी करीबी दोस्तों में से किसी को भी इस बारे में पता होगा क्योंकि उसके साथ इतना समय बिता कर भी हमें कभी नहीं लगा कि वो परिशान है वो इतना खुश रहता था, इतनी पॉजिटिविटी फैलाता था कि हम सबके लिए इस बात पर यकीन कर पाना भी मुश्किल है कि कुशल अब हमारे बीच नहीं है विनीत रैना ने ये बड़ा बयान दिया बता दे आपको कुशल पंजाबी के निधन के बाद उनकी पतनी को लेकर भी कई तरह के खुलासे हो रहे है अक्टर चेतन हंसराज ने एक इंटर्वियों में बताया कि कुशल अपनी शादी शुदा जिंदगी से जरा भी खुश नहीं था वो काफी डिप्रेशन में था लेकिन हमें नहीं पता था कि वो अपनी जान दे देगा वहीं कुशल पंजाबी की पतनी को लेकर एक बड़ी बात सामने आई है कुशल पंजाबी की पतनी कुछ महीने पहले बेटे कियान को लेकर विदेश चली गई और उसने कुशर पंजाबी से साफ तौर पर कह दिया कि दोबारा कभी मिलने की कोशिश ना करे जी हाँ ठीक सुन रही है आप जानकारी यही सामने आ रही है कि कुशर पंजाबी की पतनी ने साफ तौर पर उनसे कह दिया था कि अब दोबारा मिलने की कोशिश ना करे विदेशी पतनी और्डरी डॉलेन से सुला करने की कोशिश करते हुए शंगाई जा पहुँचे थे कुशल बिना किसी को कुछ भी बताए कुशल पंजाबी ने अपने दोस्तों तक को नहीं बताया कि वो शंगाई अपनी पतनी के साथ सुला करने जा रही है उन्होंने सिर्फ ये कहा कि मैं अपनी पतनी से मिलने जा रहा हूँ और ऐसे में उनकी पतनी से जगड़े की बात ज्यादा विस्तार से किसी दोस्त को भी नहीं पता आडरी डॉलेन वापस भारत आ चुकी है अपने पती के अंतिम दर्शन उन्होंने किये अंतिम संसकार से पहले और वापस भारत आ कर उनकी कुछ तस्वीरे भी वाइरल हुई यहाँ वो गाड़ी में है और अपना चहरा मीडिया से छिपाती हुई नजर आ रही है हाला कि फ्यूनरल की जितनी वीडियो सामने आई है उसमें उनकी पतनी की जलक दिखाई नहीं पड़ी कुशल पंजाबी ने आखरी इंस्टाग्राम जो पोस्ट किया उस इंस्टाग्राम पोस्ट पर तमाम सितारे अब अपनी प्रतिक्रियाए दे रही है आखरी पोस्ट के तौर पर उन्होंने अपने बेटे संग अपनी तस्वीरे साजह की थी आखरी पोस्ट के तौर पर उन्होंने अपने बेटे संग अपनी कई फोटोस शेयर की जिन पर टेलिवीजन क्वीन एकता कपूर का रियाक्शन सामने आ गया है जी हाँ, एक्ता कपूर भी कुशल पंजाबी के काफी ज्यादा करीब थी और एक्ता ने उनके निधन पर अपने मन की बात कही है वो आखरी तस्वीर जिसमें कुशल अपने बेटे कियान के साथ नजर आ रही है, इस पर एक्ता लिखती है किसी को डिप्रेशन की वज़ा से हम लोगों ने खो दिया, हम लोग हार गए आपने नरक में बिता लिया अपना समय इस तस्वीर पर एक्ता कपूर के बाद कमेंट आया है करनवीर बोहरा का जो लिखते है तुम हमेशा याद किये जाओ के मेरे भाई, तुम अब अच्छी जगा पर हो बता दे आपको करनवीर बोहरा कुशल पंजाबी के निधन के बाद पूरी तरह से तूट गए थे उन्होंने कुशल पंजाबी की तस्वीर पर ये कमेंट किया कुशल पंजाबी को लेकर एक रिपोर्ट में ये लिखा गया है कि पतनी की वजह से, मनमोटाप की वजह से कुशल ने अपनी जिंदगी को खत्म किया अंतिम समय तक कुशल पंजाबी अपनी पतनी और्डरी डॉलेन के साथ सुलह करने की कोशिश करते रहे अंतिम समय तक वो बार बार अपनी पतनी को फोन करके कॉंप्रमाइस की बात करते रहे लेकिन पतनी ने कॉंप्रमाइस करने से मना कर दिया और डेप्रेशन से जूज रहे कुशल ने अपनी जिंदगी को खत्म कर दिया कुशल पंजाबी के पिता ने भी बेटे के आकस्मिक निधन के लिए अपनी बहु को जिम्यदार ठेराया है कुशल पंजाबी के पिता ने कहा है कि बहु ने इस हद तक कुशल को मेंटल टॉर्चर किया कि कुशल के पास इसके अलावा कोई रास्ता ही नहीं बजा कुशर पंजाबी के पिता ने भारी मन के साथ आंखों में आसू लिये ये कहा है कि अगर बहू ने इतना दबाब ना बनाया होता तो आज मेरा बेटा इस दुनिया में होता कुशर पंजाबी इस दुनिया से जा चुके हैं लेकिन अपने पीछे कई तरह के सवाल छोड़ कर गए हैं जिनके जवाब आगे आने वाले वक्त पर ही मिल पाएंगे इस खास पेशकश में इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए नेक्स्ट नाइन नियूस के साथ जुड़े रहें नमस्कार